Hello friend, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले हैं आईटीआई करने का क्या फ़ायदा और आईटीआई करने से हमें नौकरी कहाँ मिलेगी। तो देखिए, सबसे पहली बात कि आईटीआई करने से जो फ़ायदा होता है वो आप लोग के पास मौका बहुत हो जाता है। जैसे देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल किसके लिए प्रति माह, प्रत्येक माह में कम से कम गवर्नमेंट का 10 से 15 डिपार्टमेंट में हमेशा इसकी वैकेंसी आती रहती है। यानी आप लोगों के पास मौका बहुत ज़्यादा है, आप लोग हर मंथ 10 से 15 फॉर्म भर सकते हैं। इससे आप लोग का अपॉर्चुनिटी बढ़ जाता है। तो इससे आप लोग अपना तैयारी डेडिकेटेड के साथ करेंगे तो एक से डेढ़ साल के अंदर में जॉब पा लेंगे। दूसरी बात, इसमें कंपटीशन बहुत कम होता है। इसमें कंपटीशन बहुत कम होता है क्योंकि मैं अभी तक जितना देखा हूँ उस हिसाब से बोल रहा हूँ कि आईटीआई के प्रति बहुत कम बच्चा डेडिकेटेड रहते हैं। क्योंकि इसका जो कट ऑफ मैं देखता हूँ, जैसे डीएमआरसी हो गया या इंडियन रेलवे को ही देख लीजिए, अभी जो फ़िलहाल 2018 में एएलपी और technician, technician का एग्ज़ाम हुआ था, उसमें सबसे कम कट ऑफ आईटीआई वाले का गया था। यहाँ तक कि किसी किसी को तो 20 नंबर, 22 नंबर, 25 नंबर पे हुआ, उसको नॉर्मलाइज करके उसको कर दिया गया। अगली बात करें तो आईटीआई करने के बाद government job में अच्छी सैलरी मिलती है। अगर आप आईटीआई करने के बाद government job करते हैं तो अमूमन आपका जो सैलरी बनेगा तो लगभग आपका वो सैलरी बन जाएगा आपको बत्तीस हज़ार से लेके बयालीस हज़ार के बीच में, ठीक है। बत्तीस से बयालीस के बीच में government job आईटीआई करने के बाद अगर लेते हैं तो आपको इतना सैलरी ईजिली मिल जाता है, मतलब आराम से इतना सैलरी बनता है जो कि आप टेंथ ट्वेल्थ लेवल पे कभी नहीं इतना सैलरी ले सकते हैं। उसके बाद अगर आप लोगों ने आईटीआई नहीं किया है, अगर आप करना चाहते हैं तो मेरे तरफ से जो पर्सनल सजेशन दूंगा कि एनसीवीटी से कीजिए। एनसीवीटी का मतलब होता है नेशनल काउंसलिंग वोकेशनल ट्रेनिंग। आप लोग एनसीवीटी से ज़रूर कीजिएगा अगर नहीं किए हैं तो। देखिए, आईटीआई का फुल फॉर्म होता है इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट। अभी फ़िलहाल में आईटीआई के लिए, आईटीआई के लिए एसएसबी में भी वैकेंसी आया है। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो चैनल में जाइए, वीडियो के सेक्शन में, और वहाँ से देख लीजिए, ठीक है। देखिए, आईटीआई के बाद कैसे मिलेगी government job, सबसे पहली बात कैसे मिलेगी तो देखिए, आईटीआई के बाद या तो आप रेलवे में जाइए जो कि चार साल पे एक बार निकालता है या पाँच साल पे निकालता है, तो इसका जो पूरा सिलेबस है जनरल का है, ठीक है। अगर आप इन भीड़ से हट के तैयारी करना चाहते हैं, आईटीआई बेस पे जॉब लेना चाहते हैं, जहां पे आपको सिर्फ आईटीआई का टेक्निकल पूछा जाता हो, ज़्यादा यानी सेवेंटी परसेंट के आसपास सिर्फ एक बुक का, सिर्फ एक बुक से सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन पूछा जाए, मतलब समझते बहुत ज़्यादा है।
आप लोग एक बुक पढ़ लेंगे तो सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन सॉल्व कर देंगे और थर्टी परसेंट मात्र क्वेश्चन वो भी आपको workshop workshop and calculation science, उसमें क्या आता है तो साइंस आता है और मैथ आता है, जो कि आईटीआई जो आप लोग कर रहे होंगे उस पीरियड में आप लोग ज़रूर पढ़े होंगे। यहाँ से मैक्सिमम तर क्वेश्चन आ जाता है आपका। अगर आप लोग मात्र दो बुक पढ़ लेते हैं, एक तो आपका ट्रेड थ्योरी होता है, सो एक ट्रेड थ्योरी पढ़ लीजिए, एक वर्कशॉप एंड कैलकुलेशन साइंस पढ़ लीजिए, आपका करीब किसी भी एग्जाम आईटीआई बेस पे दीजिएगा तो एटी परसेंट क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, जिसमें टेक्निकल पूछा जाता हो। अब ऐसी कंपनी कौन है, वो भी भारत सरकार की कंपनी है, उसमें जो आपको सैलरी मिलने वाली है एक मिनिमम बत्तीस हज़ार से लेके बयालीस हज़ार के बीच में सैलरी बनता है पर मंथ। तो चलिए देखते हैं वो कौन-कौन सी कंपनी है जहां आप लोग आईटीआई करने के बाद government job ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कुछ कंपनी को लिया हूँ, बहुत सारी कंपनी है लेकिन मैं कुछ को यहाँ पे लिया हूँ जिसमें हमेशा वैकेंसी आती रहती है। नंबर फर्स्ट पे drdo। drdo के बारे में आप लोग जानते होंगे, डिफेंस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन डेवलपमेंट है। ये हर साल technician बी और technician ए करके साल में करीब दो बार आईटीआई वाले के लिए रिक्रूटमेंट निकालती है। और इसका जो कट ऑफ जाता है कुछ खास नहीं जाता है, इसका जो है 150 क्वेश्चन drdo में पूछा जाता है, ठीक है, जिसमें से आपको जो 100 क्वेश्चन है वो ट्रेड थ्योरी से रहेगा और 50 क्वेश्चन रहेगा नॉन टेक्निकल। मतलब नॉन टेक्निकल कहने का मतलब इसमें फिजिक्स से रहेगा, केमिस्ट्री से रहेगा, मैथ से रहेगा, बायो से रहेगा और 10 क्वेश्चन इंग्लिश से डालता है, ठीक है, और एक दो क्वेश्चन करंट अफेयर कराता है। और अगर इसमें से अगर आप 150 में से मात्र आप 105 ले आते हैं तो आपका सी बी टी वन यानी क्लियर हो जाएगा। उसके बाद आप लोग को ट्रेड टेस्ट देना पड़ेगा। देखिए इसमें 105 नंबर लाना बड़ी बात नहीं है, क्योंकि आपका ट्रेड थ्योरी कितना का होता है, ट्रेड थ्योरी इसमें जो आप लोग का पूछा जाता है वो 100 का होता है। अगर आप लोग थोड़ा सा भी ध्यान से ट्रेड थ्योरी पढ़िएगा तो इसमें 90 प्लस आराम से स्कोर कर सकते हैं। और उधर 50 में से 10-20 और नहीं बना सकते हैं, ईजिली बना दीजिएगा। ऐसे भी आपको बेसिक मैथ आता होगा, बेसिक फिजिक्स आता होगा। अगर हम isro की बात करें, ठीक है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, तो ये भी आईटीआई वाले के लिए हर साल technician बी के नाम से, यानी इसका बहुत सारा सेंटर है, जैसे अहमदाबाद हो गया, बेंगलुरु हो गया, हर साल इसका लगभग साल में 4-5 बार वैकेंसी आ ही जाता है। तो इसमें होता क्या है, इसमें 90 क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। इसमें आप लोग को 80, देखिए इसमें क्वेश्चन फिक्स नहीं रहता, कौन क्वेश्चन पूछ कितना पूछेगा, टेक्निकल कितना पूछेगा और नॉन टेक्निकल कितना पूछेगा, लेकिन 80 प्लस मैं जहाँ तक सेट को एनालिसिस किया हो तो उसमें 80 प्लस के आसपास आपको आईटीआई के ट्रेड थ्योरी से क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। और इसमें 4 से 5 क्वेश्चन आपको मैथ के मिलेंगे, ठीक है, और 2 से 3 क्वेश्चन आपको किस चीज़ के मिलेंगे, तो आपको मिल जाएंगे जीके के क्वेश्चन, ठीक है। और एक से दो क्वेश्चन आपको हो सकता है तो रीजनिंग से मिले या नहीं मिले, तो इस टाइप से ये कुल मिला के क्वेश्चन पूछता है। तो देखिए यहाँ पे कुछ खास नहीं, अगर आप यहाँ पे सेवेंटी प्लस इसमें स्कोर कर लेते हैं तो आप ये एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सकते हैं। और 90 में से 75 क्वालिफाई स्कोर करना कोई बड़ी बात नहीं। आप लोग एक बार ट्रेड थ्योरी को ध्यान से पढ़ के देखिएगा, ठीक है, इजीली कर सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है, अगर आपको लग रहा है कि नहीं कर सकते, तो मैं अभी कुछ दिन पहले ही isro technician बी फिटर का क्वेश्चन अपलोड किया हूँ। आप लोग अगर फिटर ट्रेड से है तो जाके उसको देखिएगा, आप लोगों को पता चल जाएगा कि क्वेश्चन किस लेवल का आता है। आगे हम बात करें ओएनजीसी के बारे में। ओएनजीसी के बारे में आप लोग जानते होंगे, ऑयल नेचुरल गैस कॉरपोरेशन। अभी फ़िलहाल में ही ओएनजीसी में अप्रेंटिस निकला था। ओएनजीसी भी एक बहुत बड़ी महारत्ना कंपनी है भारत सरकार की, भारत सरकार की महारत्ना कंपनी है। और इसका जो सैलरी होता है बहुत अच्छा होता है, करीब चालीस हज़ार के आसपास आप लोग को इसमें पर मंथ मिलेगा। और ये जो आप लोग isro देखते हैं ना, isro, आप इसमें जब जाएंगे तो स्टार्टिंग में आपको करीब पैंतीस हज़ार रुपया मिलेगा, और जब रिटायर होइएगा ना तो कम से कम आपको दो लाख मिलेगा, अगर आप सही प्रॉपर तरीके से प्रमोशन लेते हैं। देखिए यहाँ पे बहुत प्रमोशन होता है, काफ़ी ज़्यादा प्रमोशन होता है। अगर आप isro में, अगर आप टेक्निकल में इंटरेस्टेड है तो सच बता रहा हूँ आपको दो लाख रुपया रिटायरमेंट तक मिल जाएगा। अब आगे बात करते हैं इंडियन रेलवे के बारे में। तो इसके बारे में कौन नहीं जानता, ये तो सबका फेवरेट है। तो इंडियन रेलवे में आप कट ऑफ देखे हैं, बीस नंबर से लेके बीस नंबर गया है मिनिमम कट ऑफ। और सबसे बड़ा फ़ायदा है इंडियन रेलवे में जब alp technician का जो वैकेंसी आता है तो इसमें जो iti के स्टूडेंट है उसको दो चांस मिलता है, एक तो alp का और दूसरा technician का। अगर आपको alp में नहीं हुआ तो technician है। मान लीजिए आप फॉर्म भरे, alp का कट ऑफ ज़्यादा चला गया तो आपको technician का पोस्ट मिल जाता है इसमें। इसका भी सैलरी बहुत अच्छा है। इसमें जो आप लोग का सैलरी है थर्टी के प्लस चला जाता है, यानी तीस हज़ार प्लस जाता है आप लोग का सैलरी। ये होता है कि थोड़ा जोन वाइज वेरी करते रहता है, क्योंकि हर जगह का T A D A H R A अलग अलग रहता है, तो इसलिए इसका सैलरी थोड़ा अलग अलग रहता है। और इसमें भी बहुत ज़्यादा प्रमोशन होता है इंडियन रेलवे में भी। उसके बाद हम बात करते हैं bhel के बारे में, भारत हैवी इलेक्ट्रिक लिमिटेड। ये भी भारत सरकार की कंपनी है। इसमें इलेक्ट्रिक का सामान सब बनता है और ये भी हर साल वैकेंसी निकालती है और इसका भी सिलेबस लगभग सेम है। और इस प्रकार की बहुत सारी कंपनी जहां आप लोग आराम से government job कर सकते हैं, वो भी आप लोग एक बुक सिर्फ अच्छा से पढ़िए ट्रेड थ्योरी को।
ट्रेड थ्योरी का अच्छा से नॉलेज होना चाहिए। और ये एक बुक है, आप जनरल में जाइएगा तो जीके पढ़िए, जीएस पढ़िए, मैथ पढ़िए, रीजनिंग पढ़िए, करंट अफेयर कर, बहुत ज़्यादा सिलेबस है, उसका अपेक्षा ये कुछ नहीं है इसका सिलेबस। इसलिए मैं आप लोग से कहूँगा अगर आप लोग आईटीआई किए तो ज़रूर आप लोग इधर आइए। इधर जो आप लोग कंपनी देख रहे हैं इसमें जाने की सोचिए। ऐसा ऐसा बहुत कंपनी है, दो सौ प्लस गवर्नमेंट की कंपनी है। मैं सारे पे धीरे धीरे वीडियो बनाऊंगा अगर आप लोगों का कमेंट आया तो। तो मैं इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूं। Thank you for watching this my video. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। अगर कोई ITI कर रहे हैं स्टूडेंट है तो उसको भी ये चीज़ शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।